हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम देखेंगे भारत में संयुक्त परिवार। तो संयुक्त परिवार, इससे पहले हमने परिवार के विषय में चर्चा की थी, परिवार की परिभाषा, परिवार के प्रकार और परिवार के उद्भव और परिवार के परिप्रेक्ष्य के बारे में, अध्ययन परिप्रेक्ष्य के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। तो आइए देखते हैं भारत में संयुक्त परिवार। तो प्राचीन काल से भारत में परंपरागत परिवार की संरचना को संयुक्त परिवार के रूप में समझा जाता है, जिस जिसमें तीन या तीन से अधिक पीढ़ियों के एक ही छत के नीचे रहते हैं और एक चूल्हे से पका खाना खाते हैं और सामान्य गतिविधियों में भाग लेते हैं, संपत्ति पर समान अधिकार रखते हैं। तो मुख्यतः तीन से तीन या तीन से अधिक पीढ़ियाँ जब एक ही जगह या एक ही समूह में रहती हैं तो उसे संयुक्त परिवार कहा जाता है। तो संयुक्त परिवार के कुछ प्रमुख परिभाषाएँ, तो आईपी देसाई के अनुसार हम उस गृह को या परिवार को संयुक्त परिवार कह सकते हैं जिसमें एकांकी परिवार से अधिक पीढ़ियाँ अर्थात तीन या तीन से अधिक पीढ़ियाँ के सदस्य होते हैं, जिसके सदस्य एक दूसरे से संपत्ति, आय और पारंपरिक अधिकारों, कर्तव्यों द्वारा संबंधित होते हैं अर्थात जुड़े हुए होते हैं। वहीं देसाई ने नातेदारों के प्रति अधिकारों एवं दायित्वों पर अधिक जोर दिया है। तो जो मानते हैं कि अधिकारों और कर्तव्यों से संबंधित जो तीन या तीन से अधिक पीढ़ियां हैं उन्हें आईपी देसाई ने संयुक्त परिवार कहा है। और वहीं इन्होंने किस बात पे जोर दिया है? नातेदारी के प्रति अधिकारों और दायित्वों पर अधिक जोर दिया है। अगला है इरावती कर्वे। तो इरावती कर्वे नातेदारी पर अध्ययन करने वाली प्रमुख समाजशास्त्री थी। ज़्यादातर कभी-कभी पूछ लेता है किसने भारतीय समाज के नातेदारी व्यवस्था में विस्तृत अध्ययन किया है, तो उसका आंसर इरावती कर्वे होता है। तो संयुक्त परिवार के ऐसे व्यक्तियों का एक समूह है जो सामान्यतः एक ही घर में रहते हैं, जो एक ही रसोई में बना भोजन करते हैं, जो सम्मिलित स्वामित्व होती है जहाँ पर, और तथा जो सामान्य पूजा में भाग लेते हैं और जो किसी न किसी प्रकार से एक दूसरे से रक्त संबंधी होते हैं। तो इन्होंने कहा है कि जो किसी न किसी एक दूसरे से रक्त संबंधी रहते हैं और इन्हें इन्होंने एक अलग बात कही है जो सामान्य पूजा में भाग लेते हैं। वहीं कर्वे सहनिवास को संयुक्त परिवार के लिए अधिक आवश्यक मानते हैं। सहनिवास अर्थात सभी एक साथ निवास करते हों। अगला है एस सी दुबे के अनुसार। एस सी दुबे ने यदि कई मूल परिवार अर्थात कई एकांकी परिवार एक साथ रहते हैं और उनमें निकट का संबंध हो और एक स्थान पर भोजन करते हों और एक आर्थिक इकाई के रूप में कार्य करते हों, तो उन्होंने सम्मिलित रूप से संयुक्त परिवार कहा है। तो आईपी देसाई क्या कहते हैं? आईपी देसाई सिंह ने कहा कई अलग-अलग मूल परिवारों से मिलकर संयुक्त परिवार का निर्माण हुआ है और उनमें निकट के संबंध पाए जाते हैं।
उसके बाद हेनरी मैन। हेनरी मैन के अनुसार हिंदू संयुक्त परिवार एक समूह है जिसमें जीवित पूर्वज, एक पुत्र तथा विवाह द्वारा इन पुत्रों से संबंधित रिश्तेदार सम्मिलित होते हैं। तो हेनरी कहते हैं कि एक परिवार का एक पुत्र और उससे संबंधित जो रिश्तेदार होते हैं, विवाह के द्वारा पुत्र पुत्री आदि रिश्तेदार जो सम्मिलित होते हैं, वही संयुक्त परिवार है। वहीं एन डी रास के अनुसार संयुक्त परिवार मनुष्यों को एक समूह है जो सामान्यतः एक प्रकार के कर्तव्य और अधिकार, भावना और सत्ता के प्रति संबंधित होता है। भावना और सत्ता, कर्तव्य, अधिकार, भावना और सत्ता के प्रति संबंध अर्थात एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इनके अनुसार संबंधों में निरंतरता, सत्ता बड़े सदस्यों के पास है और वे परस्पर संयुक्त परिवार में होते हैं। जिन्होंने कहा जिन संबंधों में निरंतरता अर्थात कई पीढ़ियाँ पाई जाती हैं और जिसमें बड़े परि बड़े सदस्य के पास सत्ता होती है, परिवार के सबसे बड़े सदस्य के पास अधिकार होता है सत्ता का, उसे हम संयुक्त परिवार कहते हैं। F G Bailey F G Bailey ने संयुक्त परिवार के लिए आवश्यक तत्व सह संपत्ति को माना है। वहीं ब्लंट ने संयुक्त परिवार के लिए सह रसोई और सह भोजन को आवश्यक तत्व माना है। टी एन मदान ने संयुक्त परिवार के लिए सह संपत्ति को अत्यधिक जोर दिया है। तो सहनिवास और सहभोजन को सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं संयुक्त परिवार के लिए। Harold Gould, B S Cohen, Radha Kamal Mukherjee, Pauline Kalanda या एस सी दुबे ने संयुक्त परिवारों के लिए आवश्यक तत्व के लिए सहनिवास और सहभोजन अर्थात तीन या तीन से अधिक पीढ़ियाँ जो एक साथ रहती हों और एक ही रसोई का बना भोजन करती हों, उन्हें इन लोगों ने संयुक्त परिवार माना है। अगला है बी आर अग्रवाल. तो बी आर अग्रवाल के अनुसार संयुक्त परिवार के लिए सत्ता की अधीनता को आवश्यक तत्व माना है। इन्होंने सत्ता की अधीनता को आवश्यक तत्व माना है। इन्होंने कहा है कि जो परिवार का सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति होता है उसके पास सत्ता होती है और उसके अधीन ही सब कार्य करते हैं। के एम कपाड़िया के एम कपाड़िया ने संयुक्त परिवार के लिए सामान्य छत को आवश्यक तत्व माना। इन्होंने कहा है कि जो संयुक्त परिवार है उसमें तीन या तीन से अधिक पीढ़ियाँ एक ही छत के नीचे रहती उन्हें संयुक्त परिवार के रूप में परिभाषित किया है। अगला है I P Desai ने पीढ़ी की गहराई, अधिकार एवं कर्तव्य, संपत्ति एवं संयुक्त परिवार की विशेषता बताई है। वहीं इरावती कर्वे सहनिवास, सह रसोई, सह संपत्ति, सह पूजा और कोई नातेदारी संबंध को संयुक्त कई नातेदारी, यहाँ कई नातेदारी संबंध से संयुक्त परिवार बना होता है। तो यह हो गया संयुक्त परिवार की परिभाषाएँ और ये कुछ की पॉइंट थे कि इन्होंने किस को मुख्य भूमिका में संयुक्त परिवार को देखा है। तो आइए देखते हैं संयुक्त परिवार की प्रमुख विशेषताएँ। तो संयुक्त परिवार जो होती है, पहली विशेषता है सत्तात्मक संरचना। उसमें निर्णय लेने का एक ही मुखिया होता है जिससे आज्ञा का सभी पालन करते हैं। भारत में संयुक्त परिवार का मुखिया वृद्ध पुरुष होता है, अर्थात सर्वोच्च व्यक्ति होता है।
अगला है संयुक्त परिवार में उत्तरदायित्व। सरोकिन, कर्वे, देसाई का मानना है कि संयुक्त परिवार में सदस्य एक दूसरे के प्रति सहयोग और समूहवाद की भावना रखते हैं। तो कौन कौन? सरोकिन, कर्वे और देसाई ने कहा है कि संयुक्त परिवार के जो सदस्य होते हैं वे एक दूसरे के प्रति सहयोग और समूह अर्थात सहायता की भावना रखते हैं। अगला है बड़ा आकार। तो देसाई के अनुसार तीन या तीन से अधिक पीढ़ियाँ संयुक्त परिवार में एक साथ रहती हैं, इसलिए इनका आकार बड़ा होता है। और इसमें अगर नातेदार जुड़ जाते हैं तो उसे कहीं विस्तृत परिवार कुछ लोगों ने माना है, कुछ लोगों ने संयुक्त परिवार। सामान्य निवास, कई समाजशास्त्रियों ने सामान्य निवास या सहनिवास को संयुक्त परिवार का आवश्यक तत्व माना है। सामान्य रसोई घर, इरावती कर्वे और ब्लंट ने इसे आवश्यक माना है। देसाई ने सामान्य रसोई संयुक्त परिवार के लिए आवश्यक नहीं माना है। इरावती कर्वे और ब्लंट सर्वाधिक महत्व सामान्य रसोई की बात करते हैं और देसाई नहीं करते हैं। अगला है सामान्य संपत्ति। बेली और मदान ने संयुक्त परिवार में संयुक्त संपत्ति को आवश्यक तत्व माना है। कर्वे ने इसे अस्वीकार किया है। तो कर्वे ने संयुक्त सामान्य संपत्ति को संयुक्त परिवार की विशेषता के रूप में अस्वीकार किया है। कर्वे सामान्य रसोई घर पर अधिक बल देती हैं। सामान्य पूजा पाठ, त्योहारों एवं धार्मिक पूजा में संयुक्त परिवार के सभी सदस्य एक साथ भाग लेते हैं। कर्वे और देसाई के आवास के आधार पर नहीं, संबंधों के आधार पर संयुक्त परिवार कहा है। अगला है नातेदारी संबंध। रक्त समूह अथवा गोद संबंधों से संबंधित होता है नातेदारी समूह। और यहाँ पर गोद रक्त समूह के अलावा विवाह समूह, विवाह से भी रक्त नातेदारी संबंध बनते हैं। अगला अधिकार एवं दायित्व। देसाई एवं रास ने सदस्यों को एक अधिकार और दायित्वों को संयुक्त परिवार के लिए आवश्यक माना है। किसने किसने? आईपी देसाई और एनडी रास ने सदस्यों के लिए अधिकार एवं दायित्वों को संयुक्त परिवार के लिए आवश्यक तत्व माना है। अगला है कुछ निश्चित आधारों पर संयुक्त परिवार में सदस्यों के मध्य निश्चित संस्तरण पाया जाता है, जैसे आयु के आधार पर, जैसे पिता, दादा और पोता, इनमें एक संस्तरण पाया जाता है या एक स्तर पाया जाता है। आगे है तुलनात्मक स्थायित्व। संयुक्त परिवार एकांकी परिवार की अपेक्षाकृत अधिक स्थायित्व होता है। और अंतिम है एक उत्पादक इकाई के रूप में संयुक्त परिवार एक की विशेषता है कृषि स्तर परिवारों में मिलती है। जहाँ पर संयुक्त परिवार कृषि परिवार हैं उनमें सभी को सदस्यों को खेतों में कार्य करने के लिए जाना जाता है, अर्थात वह एक उत्पादन करने वाले इकाई के रूप में कार्य करते हैं। तो टाइप ऑफ जॉइंट फैमिली, तो आईपी देसाई ने 1956 में 423 परिवारों का अध्ययन करके दो प्रकारों के परिवारों का वर्णन किया है। सदस्यों के बीच संबंधों के आधार पर आधारित, जैसे पीढ़ियों की गहराई के आधार पर कई पीढ़ियाँ सम्मिलित हैं। और दूसरा उन्होंने बताया अन्य परिवारों के साथ संबंध के साथ आधारित परिवार, जैसे विवाह संबंध पर आधारित परिवार। प्रथम के आधार पर उन्होंने चार बताए हैं, जैसे एक पीढ़ी वाला, दो पीढ़ी वाला नाभिकीय या एकांकी परिवार होता है, तीन पीढ़ी या चार पीढ़ी वाला संयुक्त परिवार इन्होंने माना है। और द्वितीय के आधार पर इन्होंने बताया एकांकी परिवार कार्य एवं निवास के दृष्टि से अलग होते हैं। प्रकार्यात्मक संयुक्त परिवार आवासीय में एकांकी और दायित्व में संयुक्त, अर्थात वह अलग अलग आवास में रहते हैं और जो दायित्व होता है वह एक साथ निर्वहन करते हैं। अगला प्रकार्यात्मक एवं सत्तामूलक या सत्ता सूचक परिवार, आवासीय अर्थ में एकांकी अर्थात आवास सबका अलग अलग होता है, लेकिन संपत्ति कार्य एवं दायित्व में संयुक्त रूप होते हैं। संपत्ति कार्य या कार्य एवं दायित्व जैसे जो भी भूमिकाएँ होती हैं, कोई विवाह प्रयोजन या आदि कोई कार्यक्रम पड़ता है तो वह एक साथ रहते हैं। अगला है सीमांत संयुक्त परिवार, संपत्ति कार्य का दायित्व पूर्ति में परंतु संयुक्त में दो पीढ़ी शामिल होते हैं। कबाड़िया ने इसे एकांकित परिवार भी कहा है। सीमांत जो संयुक्त परिवार होता है उसे कब कपाड़िया ने एकांकित परिवार कहा है। परंपरागत संयुक्त परिवार तो तीन या तीन से अधिक पीढ़ी शामिल संपत्ति कार्य एवं दायित्व में संयुक्त परिवार ही परंपरागत संयुक्त परिवार होता है। अब कबाड़िया ने पांच प्रकार के परिवारों की चर्चा की है। इसमें इन्होंने एकांकी परिवार अर्थात जिसमें अविवाहित पुत्रों के साथ पति पत्नी रहते हों, एकांकी परिवार जिसमें विवाहित पुत्रों के साथ पति पत्नी रहते हैं, जिसे देसाई ने सीमांत संयुक्त परिवार कहा है और एलन नास ने लघु संयुक्त परिवार कहा है और कबाड़िया ने इसे एकांकी परिवार कहा है। समरेखी संयुक्त परिवार अर्थात कई पीढ़ियां सम्मिलित होती हैं। भिन्न शाखी संयुक्त परिवार, इसमें जैसे तीन पीढ़ियों के अलावा भी जैसे दादाजी हो गए, इनके चार पांच बेटे हो गए और उनसे संबंधित उनके सबके बेटे एक साथ, तो यह शाखी परिवार के रूप में संयुक्त परिवार देखा जाता है। वहीं एकल परिवार, तो एकल परिवार में आश्रित व्यक्ति के साथ जैसे विधवा बहन का बहन, तो इसमें एकल परिवार जो होता है वह आश्रित आश्रित व्यक्ति होता है, जैसे किसी की विधवा बहन साथ में रहती हो।
अगला, एलन रास ने लघु संयुक्त परिवार के तीन प्रकार से बताए हैं। तो एलन रास जो है, ए रास, इन्होंने लघु संयुक्त परिवार के भी तीन प्रकार बताए हैं, जिसमें इन्होंने कहा एक तो व्यक्ति, उसकी पत्नी और उसके अविवाहित बच्चे होंगे या विवाहित बच्चे बिना बच्चों के होंगे, अर्थात विवाहित जो बच्चे होंगे वह केवल पति पत्नी होंगे। दूसरा इन्होंने बताया व्यक्ति, उसकी पत्नी, उसके माता पिता, अविवाहित बच्चे या विवाहित बच्चे के बिना बच्चे। तो दूसरे में इन्होंने बताया कि कोई व्यक्ति हो गया, उसकी पत्नी हो गई, अब उनके माता पिता हो गए, उनके माता पिता हो गए एक लोग के, और फिर इनके बच्चे हो गए। बच्चे विवाहित भी हो सकते हैं, अर्थात जोड़े में भी हो सकते हैं और जोड़े में नहीं भी, इकलौते भी हो सकते हैं। इस प्रकार के परिवार की चर्चा इन्होंने की है। दूसरा इन्होंने कहा दो विवाहित भाई और उनकी पत्नी या बच्चे। दूसरा इन्होंने कहा कि दो भाई हैं, उनके पत्नियां, इनकी पत्नी हो गई और या इनकी पत्नी हो गई, और फिर इनके बच्चे हो गए या साथ में रहते हैं। तो इन्होंने तीन प्रकार के परिवारों की चर्चा की है। अगला है एम एस गोरे ने दो प्रकार के परिवार बताए हैं, पहला एकांकी, दूसरा संयुक्त। एकांकी में इन्होंने तीन प्रकार के परिवार बताए हैं, जिसमें पति पत्नी और अविवाहित बच्चे रहते हों। दूसरा इन्होंने बताया पति पत्नी, बच्चे व अविवाहित भाई, और किसके भाई हैं? वह इनके भाई हैं, न कि बच्चों, इसके भाई हैं। तीसरा इन्होंने बताया कि पति पत्नी, बच्चे और अन्य आश्रित, जैसे विधवा, विधवा बहन या विदुर भाई, ये सब। अगला इन्होंने दूसरा बताया संयुक्त परिवार। तो संयुक्त परिवार जो एम एस गोरे बताते हैं, उन्होंने तीन टाइप के संयुक्त परिवार की चर्चा की है। एक समरेखी संयुक्त परिवार, इसमें होगा पति पत्नी, इनके अविवाहित बच्चे और या विवाहित बच्चे भी हो सकते हैं, तो इसे इन्होंने संयुक्त। दूसरा बताया भातृक संयुक्त परिवार, इसमें भाई और उनकी पत्नी, कई भाई और उनकी पत्नी के साथ बना परिवार भातृक संयुक्त परिवार की संज्ञा इन्होंने दी है। तीसरा समरेखी भातृक संयुक्त परिवार, इसमें एक ही रेखी में कई भाई होते हैं, उनको समरेखी भातृक परिवार, जिनमें इनके माता पिता हो गए और बाकी दूसरी पीढ़ी के अंतर्गत एक कई भाई हैं, उनकी पत्नी और बच्चे हो सकते हैं। अगला एम एस गोरे ने एक आदर्श संयुक्त परिवार को संतति एवं भातृक संयुक्त परिवार कहा, जिसमें व्यक्ति, पत्नी, बच्चे और अनेक बच्चे सम्मिलित होते हैं और बच्चों के बच्चे सम्मिलित होते हैं।
आगे देखते हैं पी एन कोलेंडा। तो यह कई बार पूछा है जाता है किसने परिवार के बारह विशेषताओं की चर्चा की है। तो पी एन कोलेंडा ने परिवार के बारह विशेषताओं की चर्चा की है। अब इन्होंने छह प्रकार के परिवारों की चर्चा की है। पहला है साखी संयुक्त परिवार, दूसरा अनुपूरक साखी संयुक्त परिवार, तीसरा वंश परंपरागत संयुक्त परिवार, और चौथा इन्होंने अनुपूरित वंश परंपरागत संयुक्त परिवार, वंश परंपरागत शास्त्रीय संयुक्त परिवार और तीसरा अनुपूरित वंश परंपरागत शास्त्रीय संयुक्त परिवार की चर्चा इन्होंने छह प्रकार से की है। अब संयुक्त परिवार के लाभ के बारे में जान लेते हैं। तो संयुक्त परिवार से का पहला काम सामाजिक कार्य में सहायता हो जाती है, मार्गदर्शन हो जाता है, धार्मिक कार्य में भी बल होता है। तीसरा सामाजिक आर्थिक सुरक्षा प्रदान होती है, धन का उचित उपभोग होता है अर्थात धन का अधिक उपभोग नहीं होता, संपत्ति के विभाजन से बचाव होता है, श्रम विभाजन होता है, पाया जाता है संयुक्त परिवार में। संकट काल में सुरक्षा एवं बीमा पाई जाती है, अनुशासन एवं नियंत्रण पाया जाता है संयुक्त परिवारों में। संस्कृति की रक्षा, हम की भावना, मनोरंजन के कार्य करवे के अनुसार और समाजवाद हेनरी मैन के अनुसार संयुक्त परिवार के निगम बताए हैं अर्थात लाभ या कार्य बताए हैं। अगला परिवार, संयुक्त परिवार के दोष क्या हो सकते हैं? तो यहाँ से सीधा सीधा प्रश्न पूछा जाता है, संयुक्त परिवार से क्या लाभ हो सकते हैं, क्या दोष हो सकते हैं, कई विकल्प देकर। तो संयुक्त परिवार से दोष क्या होते हैं? व्यक्ति की कार्य कुशलता में बाधक होता है, अकर्म में व्यक्तियों की वृद्धि अर्थात कई ऐसे व्यक्ति हो जाते हैं जो कार्य नहीं करते लेकिन परिवार से जुड़े रहते हैं। व्यक्ति के विकास में बाधक हो जाते हैं, व्यक्ति के जो व्यक्तिगत विकास में होता है उसमें बाधक होते हैं, गतिशीलता में बाधक होते हैं अर्थात व्यक्ति परिवार से हटकर अलग कुछ नहीं कर सकता। दूसरा सामाजिक समस्याओं का शोषक होता है, तो कई तरह की सामाजिक समस्याएँ होती होती हैं, जैसे कलह का केंद्र अर्थात पारिवारिक झगड़ा का माहौल बना रहता है। स्त्रियों पे इसमें निम्न दशा होती है। संयुक्त परिवार में सबसे बड़ा दोष क्या होता है कि स्त्रियों को इसमें निम्न दुर्दशा होती है। गोपनीय स्थान का अभाव अर्थात सब एक जगह रहते हैं तो आप अपने पर्सनल बातों की चर्चा नहीं कर सकते हैं। शुष्क और नीरस वातावरण, शुष्क और शांति का माहौल होता है। मुखिया की स्वच्छता आधारित अर्थात जो मुखिया का आदेश होगा वही कार्य होगा। और अनियंत्रित प्रजनन, और यहाँ पे अत्यधिक प्रजनन अर्थात बच्चे पैदा करते जाते हैं तो उसमें कोई नियंत्रण होता नहीं है।
तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। डेली क्विज के लिए आप nine A M and nine P M पर जुड़ सकते हैं। सोशियोलॉजी की डेट आ गई है एक अक्टूबर, तो आप लोग रिवीजन करें। और आप लोग रिवीजन के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है जिस पे तमाम एक हज़ार से अधिक पी वाई क्यूज क्वेश्चन पड़े हुए हैं, जिनका आप रिवीजन करके अपने परीक्षा परिणाम को बेहतर बना सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इसके अलावा आप हमारे जो चैनल पे शॉर्ट में वीडियो बनी है जो कि इम्पोर्टेंट है थिंकर्स की रिवीजन के लिए, आप उनको देख सकते हैं।